हेलो गाइस वेलकम टू आर योटूब चैनल दोस्तों यहां पे मेरे पास एक रिट्स वीडिया यह डिजल इंजन और यहां पे मैं इसे ड्राइब कर रहा हूं बट इसका जो स्पीडो मिटर है और यह जो माइल मिटर है दोनों भी काम नहीं कर रहा है इसमें आप देखे साला कुछ हम लोग डीटेल इस वीडियो में देखेंगे और इसे स्वाल्ब करेंगे तो यहां पे हमारा न्यू स्पीड सेंसर और इसका कॉस्स देख सकते हैं 745 रुपीज और पार्ट नंबर आपको एक बार नेट पे भी चेक कर लेना है कि यह आपके कार के हिसाब से है क कि नहीं पार्ट नंबर में वेरियेशन हुआ तो कभी-कभी प्रॉल्म हो जाता है तो यहां पे देखिए यह है यह और यह हमारा सेंसर न्यू वाला जो और इंग है यह रहना चाहिए नहीं तो वाइल बहार आएगा लीक करेगा अब यह फिट कैसे रहता है तो बहुत ही इसी है यह कभर दिया हुआ है यह देखिए तो यहां पर बस यह आपका गियर बॉक्स पे 10 नंबर के बोल्ट से यह फिट रहता है यह देखिए जैसे ही आप टेल नंबर का बोल्ट बाहर निकालेंगे एक कंप्रीट एसम्बली आपका बाहर आ परहर निकाल में लगा सकते हैं तो बहुत ही इसको लगाना बट प्रालिम को जाता है वह बहुत ही अंदर में रहता नहीं पालेंगे तो I बहुत अंदर आपको आना पड़ेगा तो यहां पे उसी पहले एक iting तो पहले साथ से जला निकालना विस्वारे के वह के फिर हम लोग वहां पर नीव अला इंस्टॉल करेंगे और यहाँ पे जो टूल आपको यूज करना है यह देखिए मैं बाहर निकाल ला हूँ यहाँ पे जो टूल यूज करना है वो भी आपका special होना चाहिए यह देखिए इस तरह का टूल का मैं यूज करता हूँ अब वहाँ तक मैं आपको सो नहीं कर पाऊंगा यह देखिए वहाँ पे बहुत ही अंदर में यह देखिए वहाँ पे तो वहाँ पे कैसे भी करके आपको हाथ को पहुचाना है जेनरली बैक साइड से इस साइड जो गैप है वहाँ से आपको पहुचाना पड़ेगा सॉकेट को निकालेंगे और पुड़ाना बाला सेंसर को बाहर निकालेंगे और उसके बाद नया लगाएंगे तो मैं निकालता हूं फिर आपको बताता हूं तो यहां पर देखिए यह जो socket आप देख रहे हैं यह मैंने बाहर निकाल लिया है यही था और यहां पर देखिए यही है sensor यह यह sensor है और यह 10 नमर का bolt है तो इस से ही हमें open करना है यहां पर 10 mm का तो यह देखिए यहां पर मैंने सॉकेट फसा लिया है टेन नमर बोल्ट में और फसाने के बाद मैं उसे लूज करके हाथ से ओपन कर लूँगा और वो जो बोल्ट है नीक्षे नहीं गिरना चाहिए गिरेगा तो फिर प्रॉल्म होगा तो यह देखिए बहुत हुट्य आपक को भी बाहर खीच लेना है तो वहां पर सेंसर है और उसे खीचना है बाहर और कभी-कभी यह टाइट रहता है क्योंकि वहां पर और रहता है तो यह देखिए मैंने इसे फ्रसस सीख कर दिया है अब आई थिंक कि यह बाहर आ जाना चाहिए तो दोस्तों आप्टर लॉंग स्ट्रगल और 10 टू 15 मिनिट्स मैंने इसे बाहर निकाल लिया यह देख सकते हैं और यह गियर बॉक्स में डेट रहता है तो इसको आपको बहुत ही कियरफुल बाहर निकालना है यह नहीं कि आपने इसे तोड़ दिया अगर आप तोड़ देंगे तो फिर बहुत बड़े प्रॉलम में आप फंस जाएंगे इसको आपको तोड़ना नहीं है आपको यह वाला जब 10 नमबर का बोल्ट आप ओपन कर लेंगे यहां पे तो इसको इधर धुमाते वे ऐसे ऐसे करके आपको बाहर निकालना और बहुत लोगों को मैंने देखा है कि यहां पे सॉकेट लगा के खीशते हैं तो उस तरह से अगर आप करेंगे तो फिर आपका वायर डामेज होने का टेंसन होता है तो आप यह सेंसर लगा भी देंगे तो फिर काम नह नहीं चलेगा तो ऐसे करके आपको बाहर निकालना है और न्यू वाले में भी आपको ओरिंग देख लेना है न्यू वाला और यह ओल्ड वाला दोनों को आपको कंपेर भी कर लेना है हाला कि इसमें थोड़ा बहुत डिफरेंस लग रहा है बट मैंने पार्ट को चेक कर लि यह देखिए तो सही है फारफेक्ट और इसका जो लेंट है दोनों का वो सेम होना चाहिए नहीं तो फिर वो बोल्ट लगेगा ही नहीं तो आई थिंक कि यह दोनों सेम जगह पे है तो यह फारफेक्ट है तो मैच कर लेना है बहुत अच्छे से कि अगर आप लगा देंगे और काम नहीं करेगा तो बहुत अफसोस होता है तो पार्ट नमबर वेरिफाई जरूर कीज़ेगा तो चलिए इसे लगाते हैं जैसे हमने बहार निकाला था उसी तरह इसे इंसर्ट कर देंगे और यह जो कैप है यह कैप आपको तब निकालना है जब आप इसको इंसर्ट क लगा रहा हूं और उसके बाद इसे रन करके देखते हैं कि कैसा काम कर रहा है आपका स्पीडो मीटर और माइल मीटर दोनों काम करने लगा तो मॉस्ट अप दी टाइम यही सेंसर डैमेज हो जाता है बट कभी कभी क्या होता है कि चूहा कार देता है वायर को तो आप इस से सेंसर को रिप्लेस करने के पहले एक बार आप अपने वायर को अच्छे से चेक कर लिए कि कहीं से चूहा तो नहीं कट कर दिया है या कहीं से कभी कभी सौर्ट भी कर जाता है कुछ इस तरह कभी प्रॉलम आ जाता है बहुत रेर केसे में बट मॉस्ट अप दी टाइम सेंसर का ही इसू रहता है और अगर आपके पास scanner है तो आप scan भी कर सकते हैं उसमें port दिखाता है speed sensor A का वो error दिखाता है तो आप समझ सकते हैं कि हाँ बाई sensor का problem है आप उसको change कर सकते हैं तो यह perfect हो गया और cost भी ज्यादा नहीं था 750 रुपीज का I think 745 रुपीज का तो आप कर सकते हैं आज के date में यह cost future में मैं भी कि यह cost increase हो आगर यह video आप चार पांस साल बात देखेंगे तो फिर वह costly होगा और लगाना थोड़ा सा difficult है क्योंकि वहां तक हाथ नहीं पहुंसता है बट हाँ आप कर सकते हैं और बहुत ही easily हो जाता है और सिर्फ एक 10 number का bolt आपको open करना रहता है जैसे ही आपने वह bolt open किया आपका काम हो गया है और कभी भी एक बार फिर से मैं आपको बता रहा हूं कभी भी वह जो sensor उसको अगर आपको बाहर निकालना है तो आपको अब कनेक्टर हटाके निकालनाहा है ऐसा नहीं कि आप wire के साथ उसको खीет रहें वायर तो वो वायर ही बाहर उखर जाएगा वोस पतला-पता रहता है तीन वायर तो वो बहुत प्रॉल्म हो जाएगा फिर आप सब्सक्राइब करेंगे फिर सेंसर डालेंगे तो वही टेन नंबर का बोल्ट हटाईए सेंसर हटाईए और न्यू डालिए यह फारफेट हो गया तो दोस्तों प्लीज जिए लाइक कि अपने दोस्तों में सेयर किस चाहिए सब्सक्राइब कर साथ बेल आइकन को प्रेस किए ताकि जब भी मैं को नया वीडिया आपके लिए बनाओ तो आपको नोटिकरिसन मिल सके और आप उसे सबसे पहले देख सके और दोस्तों अगर आप अपने वेहिकिल को खुद से रिप्यार करना चाहते तो बहुत ही डीटेल में बहुत ही डीटेल में मैं आपको एक एक ची सबसे बनाओ ते